हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि आपको स्टार्टिंग के दो वीडियोस देखने के बाद में कोई भी सब्सक्रिप्शन चार्ज देना हो। N T S C, olympiad, JEE, NEET, I I T, banking, S S C, आप जो भी तैयारी करना चाहते हैं बिल्कुल पैसे की चिंता छोड़िए और अपने घर बैठे आराम से आप पढ़ाई कर सकते हैं हमारे चैनल के साथ में। और क्वालिटी एजुकेशन, सबसे बड़ी बात यह है कि फ्री का सोच के लोगों को लगे कि फ्री में क्या अच्छी क्वालिटी मिलेगी, जब हम पैसे देते हैं तो पैसे को ही सब्सक्राइब करके हमें अच्छी क्वालिटी एजुकेशन मिलती है। बस मैग्नेट ब्रेन चैनल की विशेषता ही यही है कि यहाँ पर आपको एजुकेशन तो फ्री देती ही है, लेकिन क्वालिटी से भी कभी भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाता है। क्वालिटी भी आपको सबसे अच्छी, यानी सबसे अच्छी जो फैकल्टी होती है वो आपको हर चीज़ का मार्गदर्शन देती हैं। आज हम कक्षा ग्यारहवीं संस्कृत में कोर यानी भास्वती आपकी जो पुस्तक है, कोर के लिए आप भास्वती पुस्तक को पढ़ रहे हैं और इलेक्टिव के लिए शाश्वती पढ़ रहे हैं। अच्छा, भास्वती में छह पाठ, षष्ठः पाठ जो हमारा है शुक शावको दंतः, वहाँ तक के हमारे पाठ पूरे हो चुके हैं, उनको हमने पढ़ा दिया है आपके सॉल्यूशन के साथ में, अभ्यास कार्य भी पूरे करवा दिए हैं। अब हम सप्तमः पाठ पे आ चुके हैं जिसका नाम है भव्य सत्याग्रह आश्रम। भव्य सत्याग्रह आश्रम यानी सत्याग्रह आश्रम की भव्यता का वर्णन किया गया है। ये जो भाई सत्याग्रह से आपको थोड़ा तो समझ में आ ही रहा होगा कि सत्याग्रह किससे जुड़ा हुआ है, गांधी जी से जुड़ा हुआ है। अर्थात इस पाठ में हम गांधी जी के सत्याग्रह जो उनका आश्रम था उसके बारे में पढ़ेंगे। और वो कहाँ पर था, उनका आश्रम कहाँ था, साबरमती नदी के तट पर, साबरमती आश्रम जिसका नाम था, है ना। हम कहते हैं ना कि साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल, तो साबरमती नदी के तट पर उनका जो आश्रम था, सत्याग्रह आश्रम जो बना, उसके बारे में यहाँ पर जो क्षमा रावत, क्षमा रावत जो हैं, क्षमा राव जो हैं, उनके द्वारा, श्रीमती क्षमा राव उनके द्वारा बनाई गया कौन सा सत्याग्रह गीता। सत्याग्रह गीता की रचना किसने की है, क्षमा राव ने की है, श्रीमती क्षमा राव ने की है। और उन उसका जो चतुर्थ अध्याय है उससे उद्धृत किया गया है इस पाठ को, वहां से लिए गए हैं इसके जो बीस श्लोक हैं। आधुनिक जो कवयित्री हैं उन्होंने साबरमती आश्रम और महात्मा गांधी, साबरमती आश्रम का इसमें वर्णन किया गया है और महात्मा गांधी के आचरणों का भी यहाँ पर वर्णन है कि साबरमती आश्रम में जो रहने वाले लोग थे उनके साथ में गांधी जी का क्या व्यवहार था उसको बताया गया है। और ये जो संस्कृत कविता का वर्तमान प्रसंगों में प्रस्तुतिकरण लेखिका का उद्देश्य है। इस संस्कृत की जो कविता है उसको सत्याग्रह का आश्रम और गांधी जी की सारी चीज़ें क्यों बताई गई हैं इस कविता में, उसका वर्तमान में क्या उपयोग है इसीलिए बताई गई हैं, क्योंकि वर्तमान में जो स्थितियां बन रही हैं भाई, उस समय पर जब गांधी जी की बात करें, गांधी जी के काल की बात करें, तब हमारा देश पराधीन था।
किसके अधीन था? अंग्रेज़ों के अधीन था। और उस समय पर भी सारी चीज़ें हम ना ही हम कहीं पर घूमने के लिए, हम कहीं पर पढ़ने के लिए, हम कहीं पर भी जाने के लिए, अपनी वस्तुओं को बेचने के लिए हम बिल्कुल स्वतंत्र नहीं थे। हमें हर एक चीज़ को जो अंग्रेज कहते थे उस उनके नियम कानून के हिसाब से हमें करनी होती थी। तो वही एक तरह से आतंक था, स्वाधीन नहीं थे। हमारी वस्तु सौ की है, उसकी लागत नब्बे रुपये है, उसके में दस रुपये मुनाफा कमा के हम उसको सौ रुपये में बेच रहे हैं। लेकिन अंग्रेज जो होते थे वो अफसर क्या करते थे, उस सौ रुपये की चीज़ को पंद्रह और बीस रुपये में आपसे खरीदते थे। तो इस तरह से क्या हुआ, अर्थव्यवस्था चरमराती चली गई हमारे देश की। और ये सत्य प्रमाणित चीज़ें हैं, ऐसे ही हम मन से नहीं बोल रहे हैं। इसी पाठ में आगे ग्यारहवां पाठ जो आएगा वस्तु विक्रय विक्रय, उसमें भी आप इस पाठ को, इस चीज़ों को पढ़ेंगे कि कितनी मार्मिक दशा हो गई थी, चाहे कोई भी एक साधारण भी व्यक्ति की क्या स्थिति थी, जुलाहे जो होते थे, कारीगर जो होते थे, हस्तशिल्पी होते थे, उनकी क्या स्थिति रहती थी, उसका बहुत वर्णन किया गया है। तो उस समय के काल और आज के काल में क्या समानता है, आज भी कहीं ना कहीं वो चीज़ें बढ़ती जा रही हैं, पनपती जा रही हैं। तो कह रहे हैं वस्तुतः जो आधुनिक युग में देश के कोने-कोने में जिस तरह आतंकवाद की जड़ें जम रही हैं और अपने लक्ष्य यानी स्वार्थ सिद्धि के लिए जिस तरह से नृशंस और निर्दयी मार्ग अपनाए जा रहे हैं, स्वार्थ सिद्धि हो जाए उसके बाद में मतलब एक व्यक्ति का एक कैसी जीवन शैली होती जा रही है कि आज बाहर का कोई शासन करने वाला नहीं है, लेकिन स्वयं की स्वार्थ स्वार्थ पूर्ति के लिए हम कैसे दूसरों को हानि पहुंचा रहे हैं, हम कैसे दूसरों का शोषण कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें भी अब आज भले ही दूसरा कोई शासन करने वाला नहीं है, लेकिन स्वयं यहीं के व्यक्ति ही दूसरों पर किस प्रकार से शासन निर्दयी होकर के काम कर रहे हैं, नृशंस हो रहे हैं। तो ऐसे जो मार्ग अपनाए जा रहे हैं वे राष्ट्र के लिए घातक होते हैं, है ना। कोई भी राष्ट्र हो उसके लिए उसमें अगर जब तक सद्भावना नहीं होगी, आपस में रहने वाले लोगों के अंदर एक दूसरे के लिए प्रेम नहीं होगा, आदर नहीं होगा, सम्मान नहीं होगा, तो तो भाई किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी समुदाय का हो, आपस में अगर प्रेम है तो मनुष्य का मनुष्य से प्रेम सबसे बड़ा धर्म होता है। मनुष्य का मनुष्य के लिए अच्छा आचरण करना, उसके लिए सहयोग की भावना होना, मित्रता की भावना होना, ये सबसे बड़ा धर्म होता है। ना ही कोई नाम या कुछ भी रख देने से कोई एक नहीं हो जाता है कि ये इनका ये नाम है तो ये ये हो गए, इनका ये नाम है तो ये हो गए। ईश्वर के यहाँ से आए हैं, सब बराबर है। ये भावना हो तो तो हर एक देश भी उन्नति करेगा, क्योंकि भाई उन्नति तब करेंगे ना जब हम एक दूसरे का सहयोग करेंगे, ना कि एक दूसरे की टांग खींचने में लगे, ना एक दूसरे को गिराने में लगे रहें। तो एक दूसरे को गिरा के हानि पहुंचा करके कोई राष्ट्र कभी भी सुखी नहीं होता है। तो आज उनके प्रतिरोध में प्रत्येक व्यक्ति को गांधी बनना चाहिए। आज मतलब अगर कोई गलत कर रहा है, कोई गलत मार्ग अपना रहा है, तो किस प्रकार गांधी जी ने गलत जो भी उस समय पर परिस्थितियाँ थी उनका किस प्रकार से विरोध किया। तो आज यही स्वभाव बताया जा रहा है कि आप किन नियमों का, गांधी जी के नियमों का पालन करके आप उनकी तरह आचरण करके विरोध कर सकते हैं उस चीज़ का। विरोध करने का एक तरीका सिर्फ हिंसा ही नहीं होती है, अहिंसा के द्वारा भी आप किसी चीज़ को रोक सकते हैं। वही मार्ग यहाँ पर बताया गया है इस कविता के माध्यम से। अन्याय के विरोध में खड़ा होना और सत्य, अहिंसा और सदाचार का मार्ग अपनाना है, तभी संपूर्ण मानव का कल्याण होगा। ये तो पाठ का परिचय हुआ। पाठ सार अब हम आपको बता देते हैं कि 1926 ईस्वी में दक्षिण अफ्रीका से जब भारत लौटकर आए कौन, गांधी जी, तब उन्होंने करमचंद गांधी जी, जो उनके मोहनदास करमचंद जो गांधी थे, उनके भारतीय स्वतंत्र स्वाधीनता यानी स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व संभालते ही स्वतंत्रता का संग्राम कैसा हो गया, तीव्र हो गया। जब दक्षिण अफ्रीका से गांधी जी लौटकर आए तब उस उसके बाद में उन्होंने अपने भारत में स्वाधीनता के संग्राम में उन्होंने भी आगे बढ़ गए, यानी भारत की स्वतंत्रता के लिए वो प्रयासरत हो गए और उसके बाद से ही स्वतंत्रता संग्राम को एक क्या नेतृत्व मिल गया। स्वतंत्रता तो हर एक व्यक्ति चाहता था, हर एक व्यक्ति अपने अपने तरीके से स्वतंत्रता के लिए विद्रोह करता था, है ना, लेकिन फिर भी नहीं हो पा रहे थे स्वतंत्र हमारा, यानी भारतों का साम्राज्य नहीं खत्म हो पा रहा था। तो उसके लिए एक नेतृत्व कैसे गांधी जी ने किया, उसका यहाँ पे वर्णन किया गया है। गांधी जी ने अहमदाबाद के समीप साबरमती के तट पर सत्याग्रह आश्रम की स्थापना की, जो उनके विचारों और कार्यों का केंद्र बन गया था। ठीक है, चलाने के लिए किसी एक जगह पे स्थिर होना जरूरी है, तो उन्होंने अहमदाबाद के समीप में जो साबरमती नदी है उसके किनारे पर एक आश्रम बनाया और उस वही उनका कार्य करने का केंद्र बन गया। अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह और अपने देश के प्रति निष्ठा आदि से ये सब महात्मा गांधी के व्रत स्वरूप थे। अहिंसा यानी हिंसा ना करना, सत्य का पालन करना, अस्तेय यानी चोरी की भावना किसी व्यक्ति के अंदर ना हो, ब्रह्मचर्य का पालन, अपरिग्रह यानी मैं ये मेरा ये मेरा मैं इकट्ठा कर लूं, ये परिग्रह होता है। अपरिग्रह यानी त्याग की भावना, अपने देश के प्रति निष्ठा आदि क्या थी, ये व्रत उन्होंने सिखाए। इन इन व्रतों का पालन करना व्यक्तियों को सिखाया। सदैव चेहरे पर मुस्कान रखने वाले, शिशु प्रेमी यानी बच्चों से प्रेम करने वाले महात्मा गांधी अपनी पत्नी के साथ सभी समस्याओं को ध्यान करते हुए पिता के समान आश्रम वासियों का सदैव हित चिंतन करते थे। वे साक्षात दीपक के समान थे जिन्होंने आश्रम वासियों के हृदय में अंधकार को दूर किया।
स्वयं चेतना जगा करके, जैसे दीपक स्वयं जल करके चारों ओर प्रकाश फैलाता है, उस प्रकार से उन्होंने स्वयं उन नियमों का पालन करके दूसरों को भी उन्हीं सतमार्ग पर चलाने की प्रेरणा दी सभी को। सत्य का महत्व सब बलों से अधिक होता है। सत्य का, सत्य जो होता है ना, सत्य में तो देखिए मान लीजिए कि सत्यमेव जय तो जो कहा गया है वो बिल्कुल सत्य है कि कि सत्य की हमेशा विजय होती है, भले ही परिस्थितियां विषम बहुत आती हैं। सत्य का जो पालन करता है उसके मार्ग में परिस्थिति तो विकट आती ही है, ऐसा नहीं है कि उसके सामने समस्याएं ना आए, लेकिन सत्य की विजय होती है। सत्य का मार्ग सबसे उच्च मार्ग होता है, उच्च कोटि का मार्ग होता है। इसलिए गांधी अपने अनुयायियों को सदा सत्य अहिंसा का पाठ पढ़ाते थे कि हिंसा मत करो, हिंसा नहीं करो, सत्य के, के, के साथ में हमेशा चलो। महात्मा ने के विचार थे कि कायर और झूठे व्यक्ति दोनों का ही जीवन बेकार होता है। यानी कायर जो व्यक्ति होते हैं, अर्थात कोई मुसीबत आई उससे भाग खड़े हुए, मुसीबत का सामने सामना ना करके उससे भाग जाना, उसका दूसरा रास्ता अपना करके उससे बचकर निकल जाना। और जो झूठे व्यक्ति होते हैं उनका जीवन कैसा होता है, बेकार होता है। और इसी प्रकार गांधी ने हिंसा का भी विरोध किया। गांधी जी ने झूठ का भी विरोध किया, कायरों का भी किया, निडर होके साहसी बनना चाहिए, ये उन्हें मार्ग बताया। और हिंसा का भी विरोध किया कि हिंसा नहीं करनी चाहिए, भाई हिंसा से कभी किसी का अच्छा नहीं होता है, है ना। हिंसा तो कैसी भी हो, मन से हो, वाणी से हो, केवल एक किसी को एक को मारना काटना ही वो हिंसा नहीं होती है। मन से आप बुरा कर रहे हो, मनसा वाचा कर्मणा, मन से बुरा सोचते हो वो भी हिंसा है। कर्म अपने कामों से किसी को बुर, बुरा कहते हो वो भी करते हो, किसी के साथ में गलत कर्म करते हो वो भी हिंसा है। और अपनी वाणी से भी कठोर वाणी का प्रयोग करते हो तो वो भी हिंसा है। तो हिंसा का उन्होंने विरोध किया। आश्रम से बाहर होने वाली हिंसा में भी गांधी स्वयं को कारण मान खिन्न हो जाते थे। बाहर जब हिंसा होती तो, तो उसको भी कारण मान लेते थे, स्वयं कारण मानते थे कि क्यों हम इतनी चेतना लोगों में नहीं जगा पा रहे हैं कि हिंसा ना हो बाहर। अब आगे लिखा है कि गांधी जी के विचार धारा से प्रभावित हुए लोगों ने सभी को अपने समान मानते हुए गांधी द्वारा निर्धारित नौ व्रतों का हमेशा के लिए पालन करने का निश्चय किया, जिसका प्रभाव आज भी देखा जा सकता है। ठीक है, चलिए तो इस तरह से अब इस पाठ को हम शुरुआत करेंगे। ठीक है, अब आपको इतना सो समझ में आ गया होगा कि हम किस चीज़ के बारे में यहाँ पर पढ़ने हैं। जो पाठ का जो सारांश अभी हमने जो समझाया, अब आपको जो आगे के 20 श्लोक जो आने वाले हैं वो सभी आपके कैसे इन्हीं का अर्थ उसमें आपको स्पष्ट होता हुआ नजर आ जाएगा। ठीक है, जब तक कि भाई हम अगर पाठ का परिचय हमें पता नहीं है, पाठ का सारांश पता नहीं है, एकदम से हम आपको पाठ पढ़ाना शुरू करेंगे तो सारी चीज़ों को समझने में थोड़ी सी समस्या आएगी, इसलिए हमने पहले ही आपको पूरा सारांश समझा दिया।
अब हम पढ़ते हैं पहले श्लोक को। लिखा है ततस्तीरे सबरमत्या नामना सत्याग्रह आश्रमः महात्मा स्थाप्य सदनम सानुयात्रिकः। अब देखिए लिखा है ततः यानी तब। अब ततस्तीरे जो लिखा हुआ है ततः हमने उसको कर दिया, सत्व संधि का नियम लगा था तो ततस्तीरे बना, लेकिन उसको हमने विसर्ग से अलग किया तो ये क्या बन गया, ततः तीरे यानी तब, तीरे, तीरे यानी तीर पर, तीर यानी किसके, धनुष वाले बाण के तीर पर नहीं, तीर यानी किनारे पर। कहाँ पर, साबरमत्या, साबरमती के, साबरमती के तीर पर यानी साबरमती जो नदी है उसके किनारे पर तब नामना नाम का क्या, सत्याग्रहाश्रम, सत्याग्रह आश्रम, सत्याग्रह आश्रम का, सत्याग्रह नाम का आश्रम साबरमती के तीर पर महात्मा, महात्मा के द्वारा स्थाप्यमास, स्थाप्यमास सदनम सा अनुयात्रिकः, सा अनुयात्रिकः कहते हैं स यानी साथ में, अनु पीछे पीछे, यात्रिक यानी चलने वाले। अब इसका सानुयात्रिकः क्या बन जाएगा, अनुयायी यानी अनुसरण करने वाले व्यक्ति। किसका, महात्मा का। महात्मा का सा, महात्मा गांधी। अब महात्मा किन के लिए आया है, महात्मा गांधी जी के लिए। तो कह रहे हैं महात्मा गांधी ने सा अनुयात्रिकः अपने अनुसरण करने वाले व्यक्तियों के लिए किसका, किसका मूल्य कहेंगे, साबरमती के तीर पर सत्याग्रह नाम के आश्रम का स्थापना की या आश्रम की स्थापना की। सदनम यानी सा अनुयात्रिकः सदनम, साथ में चलने वाले यानी अनुयायियों के लिए अनुसरण करने वाले, उनके पथ पर चलने वाले, उनके दिखाए हुए मार्ग पर चलने वाले व्यक्तियों के लिए उन्होंने आश्रम किसका मूल्य सदन, एक घर की आश्रम, एक घर की स्थापना की, एक सदन की स्थापना की, जिसको कि सत्याग्रह आश्रम का नाम दिया गया। ठीक है, चलिए तो अब हम इसका अन्वय कैसे लिखेंगे। ततः यानी तब, साबरमत्या तीरे सा अनुयात्रिकः, तब साबरमती के तीर पर सा अनुयात्रिकः यानी अपने अनु-, अनुयायियों के लिए क्या के साथ में, स, स का अर्थ क्या होता है, साथ, अनुयात्रिकः उनके अन, अपने अनुयायियों के साथ में महात्मा ने सत्याग्रह आश्रम नाम के सदन की स्थापना की। सत्याग्रह आश्रम नाम के एक सदन की क्या की स्थापना की। ठीक है, यही अर्थ लिखा हुआ है कि तब साबरमती नदी के किनारे पर अपने अनुयायियों के साथ में महात्मा गांधी ने सत्याग्रह नाम एक घर यानी घर स्वरूप, घर क्यों कहा है, क्योंकि ये जो सदन था वो आश्रम तो था, सत्याग्रह आश्रम तो था, लेकिन वो घर जैसा था, जैसे उनका स्वयं का घर हो, इस प्रकार के आश्रम की उन्होंने स्थापना की। ठीक है, इसीलिए आश्रम के साथ में सदन शब्द को भी जोड़ा हुआ है, सदन यानी घर। ठीक है, सत्याग्रह आश्रम नाम के एक घर की स्थापना की। ठीक है, घर जैसे एक सत्याग्रह आश्रम की स्थापना की। ठीक है, अर्थ स्पष्ट हो गया। तो चलिए अब हम दूसरा करेंगे, जहां पे लिखा है, कह रहे हैं सत्यमेव प्रमाणम यन मानो, मानो वा काय कर्म भी तस्मिन पुण्य निवासे तद यथार्थो ही स आश्रमः। अब इस देखिए अन्वय जो होता है, अन्वय क्या करता है, शब्दों को जब भाई जब कविता की रचना की जाती है या पद्यों की जब भी रचना की जाती है तो छंदबद्ध होती है। पद्यों की रचना यानी कविता, श्लोक जो लिखे जाते हैं उनकी जो रचना होती है वो कैसी होती है, छंदों में होती है। और छंद के नियम होते हैं कि भाई दो, यहाँ पे आपको ये कितनी दो पंक्तियां दिख रही हैं, लेकिन दो पंक्तियों में चार चरण हो जाएंगे। ये एक चरण हो गया, ये दूसरा चरण हो गया, ये तीसरा हो गया, ये चौथा हो गया, चार चरण हो गए। और चार चरणों में मात्रा या वर्ण कैसे होने चाहिए, मात्रिक छंद होते हैं, वर्णिक छंद होते हैं, मतलब कि एक लिमिट बता दी। ये कह दिया गया कि पहले चरण में ग्यारह हो तो दूसरे में तेरह हो, फिर तेरह हो, फिर ग्यारह हो। तो चाहे वर्णों की बात हो जाए, चाहे हमारे मात्राओं की बात हो जाए, अगर ये नियम है किसी एक छंद का, जिस छंद में वो कवि या कवित्री जो रचना कर रही हैं, जिस छंद का प्रयोग कर रही हैं, उसमें अगर ये लिमिट है कि यहाँ पर ग्यारह होनी चाहिए, तो उन्हें अपने शब्दों को इस प्रकार से योजित करना पड़ता है कि, कि पहले चरण में ग्यारह ही रहे, दूसरे में तेरह ही रहे। इसीलिए आपने देखा होगा कि संधि का प्रयोग हो जाता है, समास का प्रयोग हो जाता है, संक्षिप्त कर देते हैं जिससे कि मात्राएं वर्ण उतने लिमिट में आ जाए। इसलिए तो अन्वय क्या करता है, जो शब्द क्रम से अर्थ के हिसाब से इधर उधर लिखे हैं उनको एक क्रम में जमा देना अन्वय कहला देता है। और संधि हुई है तो संधि को विच्छेद करके बता दो, हर एक शब्द को संधि विच्छेद करके क्रम में लगा देना अन्वय कहलाता है। अब देखिए अर्थ क्या निकल रहा है, कह रहे हैं सत्यमेव यानी सत्य ही, सत्यम एव शब्द से मिलकर बना हुआ है हमारा सत्यम एव यानी सत्य ही प्रमाणम, सत्य ही प्रमाण था वहां का। जिस सत्याग्रह आश्रम की बात हो रही है वहां का जो प्रमाण था वो सत्य था। कहते हैं यन मनो वाक काय कर्म भी, तो यन हुआ यत की, अब यत का अर्थ क्या होता है कि, ठीक है, वहां का सत्य ही प्रमाण था कि ये ही सत्य प्रमाण था वहां पर कि मन, मनो यानी मन से, वाक यानी वाणी से, काय यानी शरीर से, काया, काय यानी शरीर से, और कर्म भी, और अपने कर्मों से।
तस्मिन पुण्य निवासी, तस्मिन उस पुण्य निवास में जो सत्य ही प्रमाण था, उस पुण्य निवास में सत्य ही प्रमाण था कि वहां के जो व्यक्ति थे वो मन से, वाणी से, अपने शरीर से, कर्म से ही यथार्थ ही सह आश्रम, वह आश्रम यथार्थ रूप में आश्रम के रूप में परिवर्तित हुआ। क्यों? क्योंकि वहां पर सत्य का पालन किया जाता था और मन, वाणी, शरीर और कर्मों से सभी सत्य का पालन करते थे, इसीलिए वह सही यथार्थ रूप में वह आश्रम बना। क्योंकि उसके निवास में जो सभी व्यक्ति थे वो क्या करते थे, कैसा आचरण करते थे? बोले मन से, वाणी से, अपने शरीर से, कर्म से सत्य का पालन करते थे। ठीक है, चलिए अब इसका हम कैसे बनाएंगे, पहले अन्वय लिखेंगे कि तस्मिन पुण्य निवासे, उस पुण्य निवास में तत् सत्यम एव प्रमाणम, वह सत्य ही प्रमाण था कि मन से, वह सत्य ऐसा प्रमाण था कि मन, वाक, काय, कर्म भी, यानी मन से, वाणी से, शरीर से और कर्मों से वह आश्रम ही यथार्थ है, यथार्थ हो गया था। यानी जो यथा अर्थ, यानी जिस जो सही मायने में आश्रम का अर्थ होना चाहिए वो यथार्थ रूप में सत्य के प्रमाण से ही हुआ, सत्य के होने से ही हुआ। उस आश्रम में मन से, वाणी से, शरीर से, कर्म से जब सभी सत्य का पालन करते थे, इसीलिए वह आश्रम अपने यथार्थ रूप में प्रस्तुत हुआ। ठीक है, तो क्या कहेंगे, उस पवित्र निवास में, स्थान में सत्य ही प्रमाण था कि जो आश्रमवासियों के मन, वही प्रमाण था कि उनके जो, जो आश्रम में रहने वाले जितने भी व्यक्ति थे उनके मन, वचन, शरीर और कर्मों से वह आश्रम अपने नाम के अनुरूप सत्याग्रह, सत्याग्रह जिसमें सत्य का पालन हो, ठीक है, इसीलिए तो उसको सत्याग्रह, वह अपने नाम के अनुरूप यथार्थता को प्राप्त हुआ। तभी प्राप्त तो होगा भाई, सत्याग्रह नाम रखने से कुछ नहीं हो जाता है। नाम यथार्थ रूप में तभी बना जब वहां के रहने वाले व्यक्ति मन से, वाणी से, शरीर से और कर्मों के द्वारा सत्य का पालन करते थे, इसीलिए सत्य ही प्रमाण वहां पर बना। सत्याग्रह का आश्रम अपने नाम को तभी सही रूप से प्राप्त कर पाया, यथार्थता को प्राप्त हुआ। अर्थात सत्याग्रह आश्रम में सभी मन, वचन और कर्म से सत्य का पालन करते थे। ठीक, समझ में आ गया? चलिए अब चलते हैं। अब दो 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 श्लोक करके हम पढ़ाएंगे, दो श्लोक पढ़ाएंगे, शब्दार्थ बताएंगे, संस्कृत में भी भावार्थ बताएंगे, हिंदी में भी भावार्थ बताएंगे और उसके बाद में अपने समास संधि इन चीज़ों को भी भाई बताते जाना है। अर्थ तो हम साथ में समझाते ही जा रहे हैं, लेकिन हर श्लोक के साथ में जुड़े हुए व्याकरण विवेचन भी कर दें तो उससे क्या हो जाएगा, आपको सरलता हो जाएगी, आप परीक्षा की भी एक थोड़ी सी तैयारी साथ साथ में होती जाएगी। अब हम देख लेते हैं यहाँ पे संस्कृत के शब्दार्थों को। लिखा है साबरमत्याह, साबरमत्याह यानी साबरमती नदी के, ठीक है। अब देखिए क्योंकि भाई यहाँ पे कौन सी षष्ठी विभक्ति लगी है इसलिए काकी की का अर्थ निकल रहा है। तीरे, तीर यानी होता है किनारा, और सप्तमी है तो किनारे पर यानी तट पर, ठीक है। स्थाप्यमास यानी स्थापित किया। अब सदनम यानी घर। अब लिखा है सानुयात्रिका यानी अपने अनुयायियों के साथ। जो स शब्द है वो किसका अर्थ बता रहा है, सहित का अर्थ बता रहा है, साथ का अर्थ बता रहा है। अब लिखते हम देख लेते हैं मनोवाक्य काय कर्म भी, यानी मन वचन शरीर और कर्मों से। पुण्य निवासी यानी पवित्र स्थान, अब एक ही मात्रा है सप्तमी से तो मैं पर का अर्थ निकलेगा, तो पवित्र स्थान में या पवित्र स्थान पर, यथार्थ यानी वास्तविक, यथार्थ यानी वास्तविक रूप में आश्रम जो, जो उनका नाम था, जो उसका सत्याग्रह आश्रम था, वह सत्य के प्रमाण के कारण ही हुआ है ना। अब संदर्भ अगर लिखने को आ जाए, भावार्थ लिखने को संस्कृत में आ जाए, भावार्थ हिंदी में लिखने को आ जाए तो आपको आना चाहिए। इसीलिए बता देते हैं हम आपको कि प्रस्तुत श्लोक में जो कवयित्री हैं उन्होंने महात्मा गांधी द्वारा साबरमती के पास में जो सत्याग्रह नामक आश्रम की स्थापना की उसका चित्रण किया गया है। संस्कृत में अब भावार्थ कैसे लिखेंगे, भावो अयम वर्तते यत, यहाँ पर भाव यह है कि महात्मा गांधी ना यानी महात्मा गांधी के द्वारा स्व अनुयायी भी अपने अनुयायियों के साथ सह यानी साथ साबरमती नाम नद्या तटे, साबरमती नाम की नदी के तट पर यह आश्रम स्थापित है, जो आश्रम स्थापित किया सह स्वनाम अनुरूपम एव, वह अपने नाम के अनुरूप ही सत्याग्रह आश्रम आसीत, वह अपने नाम के अनुरूप ही सत्याग्रह आश्रम था। यत्र सर्वे सर्वथा, यहाँ पर सभी हमेशा सत्यस्य अनुपालनम कुर्वन्ति इसमें, जहाँ पर सभी हमेशा सत्य का पालन करते थे। ठीक है, तो भावार्थ हिंदी में जो हमने संस्कृत की हिंदी करके बनाई है वही हिंदी है कि भाव यह है कि महात्मा गांधी के द्वारा अपने अनुयायियों के साथ मिलकर साबरमती नदी तट के किनारे सत्याग्रह नामक आश्रम की स्थापना की गई थी। वह अपने नाम के अनुरूप ही था क्योंकि वहाँ सभी सत्य का पालन हमेशा करते थे, अर्थात आश्रम में हर प्रकार से सत्य का पालन ही किया जाता था, चाहे वो मन से हो, वचन से हो, कर्म से हो, शरीर से हो। ठीक है, अब संधि विच्छेद देख लेते हैं। सरस तीरे जैसा कि ततस तीरे, तो हमने पहले ही आपसे कहा था कि जो सा आ जाए स के बाद ता लिखा हुआ हो, तीन चार पाठ में तो कम से कम छह पाठ आपको करवा चुके हैं, तो हर एक में जब संधि आती तो ये समझा ही देते हैं हम आपको कि स आधे सा के बाद ता मिल जाए, ता ही होना चाहिए, श के बाद चा हो जाए, था भी हो सकता है, छा भी हो सकता है, ता और था बस, बाकी और नहीं। स के बाद ता या था हो, श के बाद चा छा हो, या श के बाद ट और ठा लिखा हुआ हो, तो बस आपको करना क्या है, पीछे वाले शब्दों को कुछ नहीं करना है, आगे के शब्दों को कुछ नहीं करना है, इन तीन सा को लेके विसर्ग में बदल देना है, सो ये सत्व संधि का नियम हो जाएगा। ठीक है, तो हो जाएगा ततः तीरे। अब लिखा है सत्याग्रह आश्रम, तो सत्याग्रह अलग हो जाएगा हमारा, आश्रम शब्द अलग हो जाएगा, बड़े आ की मात्रा से दीर्घ संधि से ये हमारा हम यहाँ से अलग कर देंगे। ठीक, सत्यम एव से सत्यमेव बना हुआ है, सत्यम को अलग करें तो एव हमारा अलग आ जाएगा। आगे लिखा है, वैसे कि देखिए हम आपको जब श्लोक पढ़ाते हैं कहीं संधि आती है तो उसको हम वहीं पे समझा ही देते हैं आपको। यन मनोभा यन मनोवाक काय कर्म भी ही, तो जो देखिए ये एक हमने आपको संधि, अनुनासिक संधि का आपको विग्रह करने का नियम बताया है कि आप कैसे पहचान कर सकते हैं कि यहाँ अनुनासिक संधि हो रही है। कभी भी आपको दो पांचवें अक्षर मिले, दो पांचवें अक्षर कैसे मिले, ये वाला अनुनासिक वर्ण, अनुनासिक वर्ण, अनुनासिक वर्ण कौन सा होता है, पंचम अक्षर होता है, पांचवा अक्षर, का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग, पा, पा, पा वर्ग, इनका सबसे जो आखिरी अक्षर होता है कौन सा, इंगा, या, ण, न, म, ण, न, म। इन अनुनासिक वर्णों के पहले आपको कोई भी आधा, आधे की बात कर रहे हैं, यानी ये ऐसा आधा मिले कि अब ये मतलब ये मान लीजिए पांच का उल्टा ढाई कर दो, मतलब आप समझ जाइए कि पांचवें वर्ण की बात मिल रही है, वो भी आधा हो, तो जरूरी नहीं है कि इंगा के पहले इंगा ही हो, या के पहले या ही हो, मतलब पांचवे के पहले पांचवा होना चाहिए। तो ये परिवर्तन क्या होता है, बोले ये परिवर्तन होता है कि जब हम इसको विग्रह कर रहे हों, जब हमें दो अनुनासिक वर्ण इकट्ठे मिले तो पहला वाला जो वर्ण है, जो पहला आधा है, उसको उसके पहले अक्षर में परिवर्तित कर दो, उसी वर्ग के पहले अक्षर में कर दो। यानी ये जो इंगा है, अगर विग्रह कर रहे हो तो इंगा को का में बदल दीजिए, या जो या है उसको आधे चा में बदल दीजिए, ना है तो उसको टा में बदल दीजिए, ना है तो ता में बदल दीजिए, और माँ है तो पा में उसको परिवर्तित कर दीजिए। बस। तो यहाँ पर हमने यही देखा कि दो अनुनासिक मिल रहे थे, जरूरी नहीं था कि ना कि माँ ना ना मिलना चाहिए, माँ माँ मिलना चाहिए, नहीं, अनुनासिक पहला पूर ये वाला जैसा हो बना रहने दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये हमें दो अनुनासिक में से उसके पहले वाला आधा होना चाहिए, तो इस ये जो न है वो अपने ही वर्ग के पहले अक्षर में बदल जाएगा, तो ये ता हो जाएगा।
और बस इसके बाद में ये यहाँ पर समास से जुड़े हुए हैं तो हम कह देंगे यत मनोवाक काय कर्म भी, इस प्रकार से ये हमारा विच्छेद हो जाएगा। तद यथार्थो ही, अब ये तद जो है भाई दा का परिवर्तन हुआ, गजट दब को कचट तप में बदल दो, गा को जा में, डा को दा में, है ना। जैसे गजट दब जो होते हैं ग ज ड द ब, इनको हमें पहले जैसे कि हमने जशत्व संधि के नियम का बताया है, एक बार और बताए देते हैं कि ग ज ड द ब ये हो गए वर्ग के तीसरे अक्षर, ये आपको संधि में दिख रहे हैं, इनको विग्रह करना है तो इनको कचट तप में बदल दो, बस ये तो क्या हो जाती है, ये हमारी जशत्व संधि हो जाती है। तीसरे को पहले में बदल दो तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ था हमारा, तद लिखा हुआ था, तो दा को दा को ता में बदल देंगे तो ये हो जाएगा तत्। यथार्थो ही, ओ की मात्रा कहाँ से आई है, ओ की मात्रा उत्व संधि से आई है। यार अलावा हा कोई दिख जाए अक्षर, या तीसरा चौथा पांचवा अक्षर दिख जाए, का वर्ग चा वर्ग टा वर्ग ता वर्ग पा वर्ग, इस पांच वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा अक्षर दिख जाए या फिर कोई स्वर दिख जाए तो ये हमारा विसर्ग होता है, ओ की मात्रा में बदल जाता है। तो ओ की मात्रा दिख रही हो, यारा अलावा हा दिख रहा हो, तीसरा चौथा पांचवा अक्षर दिख रहा हो, समझ जाना कि वो ओ की मात्रा विसर्ग के परिवर्तन से हमारे सामने आई है, तो हम कह देंगे यथार्थ ही। स आश्रम, स आश्रम, स शब्द है वह का अर्थ बता रहा है, वो आश्रम में विभक्ति लगी है तो स में भी विभक्ति आ जाएगी और विसर्ग का यहाँ पे सिर्फ लोप हुआ था उसको हमने प्रकट कर दिया। ठीक है, अब हम शब्द रूप देख लेते हैं पद परिचय में कि तीर शब्द में, तीर में कौन सी विभक्ति वचन है, तो हम कहेंगे सप्तमी विभक्ति के एक वचन में। तीर अकारांत शब्द है, एक ही मात्रा सप्तमी के एक वचन से आती है। साबरमत्या, साबरमती मूल शब्द है, ईकारांत शब्द है, षष्ठी के एक वचन से साबरमत्या हो गया ना, जैसे नदी नद्या हो जाता है, नद्या तृतीया, यानी या अकेला आया तृतीया में, या है तो वहां हमारी कहाँ पे षष्ठी, पंचमी और षष्ठी का अर्थ निकलता है उसमें। ठीक है, क्योंकि लता में भी आपने समान देखा होगा, लता में तृतीया बनती है लतया, और पंचमी षष्ठी में बन जाता है लतायाह, लतायाह, यानी जो याह आता है वो पंचमी षष्ठी के अंत में ही आता है और अकेला या तृतीया में आता है। ठीक है, तो साबरमती शब्द को अलग किया, ईकारांत शब्द षष्ठी के एक वचन का रूप लिखा हुआ है। से का अर्थ इसलिए नहीं निकल रहा है, पंचमी में भी बनता है साबरमती, भाई याह जो लिखा हुआ है वो कहाँ पर आता है, बोले वो पंचमी में भी आता है, लेकिन यहाँ पर काकी के का अर्थ बताने के लिए आया है इसका शब्द का अर्थ, तो हम इसलिए षष्ठी का यहाँ पर नाम लिख रहे हैं। सदनम, सदन मूल शब्द है, अकारांत शब्द है, द्वितीय विभक्ति एक वचन में सदनम हो गया। सत्यम, सत्य मूल शब्द है, प्रथमा विभक्ति एक वचन में सत्यम बन गया। तस्मिन शब्द कहाँ बनता है, तत् के, स्मिन जहाँ लिखा है समझ जाना सप्तमी के एक वचन की बात हो रही है। अस्मिन, एक अस्मिन, तस्मिन, अस्मिन, ए तस्मिन, सब कहाँ पे आते हैं? वो सप्तमी के एक वचन में आते हैं। लेकिन मूल शब्द पता होना चाहिए कि त है तो तत् की बात हो रही है, एत लिखा है तो ए तत् की बात हो रही है, ठीक है ना। शब्द रूप आ जाते हैं पहचानने के लिए। धातु देख लीजिए, स्थाप्य मास जो लिखा है, स्था धातु में णिच प्रत्यय लगा के या मास कहाँ से आया? लिट लकार में। अब आप कहेंगे हमने तो लट पढ़ा है, लिट तो होता ही नहीं है, तो लकार दस होते हैं। अभी तक लुंग लकार के भी खूब सारे नियम अभी आ गए हैं। अब हम चल के जब अभी व्याकरण आपको पढ़ाएंगे, अभी ये आपकी एनसीईआरटी पूरी हो जाने दीजिए, इसके बाद में हम आपकी व्याकरण शुरू करेंगे। तो व्याकरण में हम आपको ल-, पांच लकार तक तो अभी तो हमने दसवीं तक पढ़ा दिए, बाकी के पांच लकारों को भी हम आपको पढ़ाएंगे, उनके शब्द रूप भी आपको सिखाएंगे, ठीक है ना। तो लिट लकार भी हमारा होता है, ठीक है, तो उसमें हमारा स्थाप्य मास रूप बन जाता है। चलिए समास देख लेते हैं। महात्मा का क्या समास बनेगा? तो कहेंगे महान चासौ आत्मा, जिसकी महान आत्मा हो उसको महात्मा कहते हैं। महान चासौ आत्मा, महान चा असौ आत्मा, जिसकी आत्मा महान होती है उसको क्या कहा जाता है? महात्मा कहा जाता है। अब सानुयात्रिक, सा जो शब्द है सहित का अर्थ बता रहे हैं, तो यात्रिक अनुयात्रिक। अब यहाँ पे क्या होता है, सहार्थी तृतीया का नियम लग जाता है। अव्ययी भाव समास का हमने कई बार बताया है कि किसी भी समासिक शब्द के सामने स लिखा हुआ हो तो सा को तो सहित में बदल दीजिए, और जो उसके साथ वाला जो पद है उसमें तृतीया लगा दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा? अनुयात्री भी ही। क्या हो जाएगा? अनुयात्री भी ही, और सा को सहित में बदल देंगे, ठीक है। इस प्रकार से ये हमारा क्या बन जाएगा? समास विग्रह हो जाएगा अनु हमारे अव्ययीभाव समास के अनुसार। पुण्य निवास यानी पुण्य निवास में, तो निवास की विशेषता पुण्य आ रही है कि इस निवास कैसा है? पुण्य स्थली है, तो पुण्य भी निवास जैसी विभक्ति लेके विशेषण विशेष्य के अनुसार अपना रूप बदल देगा, तो कहेंगे पुण्य निवासे, ठीक है, समास विग्रह हो जाएगा। अब चलते हैं आगे, लिखा है अगला हम अपना श्लोक पढ़ लेते हैं। लिखा है अहिंसा सत्यमस्तेयम ब्रह्मचर्य परिग्रहो ग्रहौ स्वदेश वस्तुनिष्ठा चा निर्भीक तरु चित्त निर, निर्भीत रुचि संयम। ठीक है, अब निर्भीत रूह को ना करके हमने रुचि को साथ में लगा दिया, तो क्या हुआ? अहिंसा सत्यमस्तेयम ब्रह्मचर्य परिग्रहौ स्वदेश वस्तु निष्ठा चा निर्भीत रुचि संयम। ठीक है, अब यहाँ पर नियम बता दिए गए। अब ये आए हैं नियम किनके? गांधी जी के। गांधी जी ने जो नियम बताए थे, जिनका नियम का वो स्वयं भी पालन करते थे और साथ में रहने वाले अनुयायी, अनुयायी का मतलब ही होता है अनु यानी पीछे पीछे दिखाए गए मार्ग पर चलने वाले, ठीक है, उन्हें भी वही पालन करवाते थे, तब उनकी बात यहाँ लिखी गई है। क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं अहिंसा, हिंसा ना करना, सत्यम यानी सत्य का पालन करना। माँ को हलंत किया तो आ गया अस्तेयम, अस्तेयम का अर्थ होता है चोरी ना करना, ठीक है। ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य का पालन करना, ब्रह्मचर्य जो लिखा है उसमें को तोड़िए तो हो जाएगा अपरिग्रह, अपरिग्रह, ठीक है, यानी अपरिग्रह, परिग्रह का अर्थ होता है संचय करना, धन या किसी भी चीज का जमा पूंजी करना, ठीक है, धन इकट्ठा करना। और धन जब इकट्ठे करने या किसी भी चीज के संग्रह का जब मन में भाव आ जाता है ना, तब हम कुछ भी काम करने लगते हैं, है ना। किन्हीं भी आचरणों को आगे करने से हम डरते नहीं हैं। तो अपरिग्रह की जब भावना आती है हमारे अंदर, त्याग की भावना आती है, संचय ना करने के अंदर अंदर हमारी इच्छा होती है, तब फिर हम अब सही मार्ग पर चलने लगते हैं। तो कहते हैं अहिंसा सत्यम अस्तेयम ब्रह्मचर्य अपरिग्रह स्वदेश वस्तु निष्ठा, स्वदेश, स्वदेश की वस्तु निष्ठा होनी चाहिए, स्वदेश पर प्रेम, वस्तु निष्ठा किस पर? स्वदेश पर, अपने देश के प्रति निष्ठावान होना। चा और निर्भीत रुचि संयम, निर्भीत कैसे हो? निर्भीक, निर्भीक हो, डर नहीं हो किसी के, यानी अगर सत्य का पालन कर रहे हैं, सत्य की बात आती है तो उसका पालन करने में डर नहीं होना चाहिए। आपके अंदर इन सभी नियमों को पालन करने में निर्भीकता होनी चाहिए, रुचि होनी चाहिए, अपने कर्मों को पालन करने में रुचि होनी चाहिए। और संयम, संयम यानी इंद्रियों पर, आपकी जो इंद्रियां हैं, आपकी पांच ज्ञान इंद्रियां, पांच कर्म इंद्रियां होती हैं, इन पर संयम है आपका, तो ये आपके नौ नियम, नौ उन्होंने सिद्धांत जो बताए हैं उनको हम देख रहे हैं। तो उन्होंने क्या, क्या कहा, एक प्रकार के व्रत नियम गांधी जी ने जो स्वयं भी पालन किए और दूसरों को करवाए, वो कौन कौन से हो गए। तो यहाँ पर ज़्यादा किसी चीज़ का, शब्दों का हेरफेर नहीं किया गया है, बस चाक को उठा के हम अंत में रख देंगे और हमारे बन जाएंगे। अहिंसा सत्यम अस्तेयम ब्रह्मचर्य, अब इसको चाहो तो आप अलग भी कर सकते हो, ब्रह्मचर्य को अलग करके अपरिग्रह शब्द, अपरिग्रह अगर करेंगे आप, ये भी ध्यान कर लीजिए, अगर आप अलग कर रहे हैं तो अपरिग्रह शब्द में से, क्योंकि यहाँ पे ये द्वंद्व समास हुआ इसीलिए औ की मात्रा, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह साथ में थे, दो हो गए थे, इसीलिए द्विवचन की विभक्ति लगी है। लेकिन अगर अन्वय में आप इसको तोड़ रहे हैं तो ब्रह्मचर्य अलग होगा, तो अपरिग्रह आप अलग लिखेंगे, अपरिग्रह।
ठीक है, इस प्रकार से ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, स्वदेश वस्तु निष्ठा, निर्भीत रुचि संयम च, ये नौ व्रत या नौ नियम महात्मा गांधी ने बताए थे। तो यही अर्थ लिख दिए। अहिंसा अर्थात हिंसा ना करना, सदैव सत्य बोलना, चोरी ना करना, ब्रह्मचर्य का पालन करना, अधिक धन का संचय का स्वभाव ना होना, स्वदेश यानी अपने देश के प्रति वस्तु निष्ठा यानी भक्ति भाव होना, प्रेम होना, निष्ठावान होना, निर्भीत यानी भय का ना होना, रुचि कार्य के प्रति रुचि होना, संयम यानी इंद्रियों पर नियंत्रण होना, ये नौ व्रत महात्मा गांधी द्वारा निर्धारित किए गए थे। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं। लिखा है अंत्यजनानाम, लिखा हुआ है अंत्यजानाम समुद्धारो नवैतानि व्रतानि ही भारोत्कर्ष भारोत्कर्ष सिद्ध्यर्थमाश्रमस्य महात्मनः। अब यहाँ पे बड़ी अच्छी बात कह रहे हैं, कहते हैं भारत के उत्कर्ष की सिद्धि, आश्रम के महात्मा का जो आश्रम था उसका भाव क्या था? तो उन्होंने कहा नव एतानी, नवेतानी व्रतानी ही, किनके उद्धार के लिए? अंत्यजानाम। अंत्यज, अंत्यज किसको कहते हैं? हरिजन के लिए, दीनहीन व्यक्ति जो पीड़ित हैं, दूसरे समाजों के द्वारा, किन्हीं भी व्यक्तियों के द्वारा जो पीड़ित व्यक्ति होते हैं उनको अंत्यज, अंत्यज कह दिया। और अंत्यजानाम यानी अंत्यजों के समुद्धारो उद्धार के लिए नव एतानि व्रतानि ही भारतोत्कर्ष सिद्ध्यर्थम आश्रमस्य महात्मनः। अब इन नौ व्रतों की बात बताई गई है और किसकी बात कही है? महात्मा का जो आश्रम था वहां पर ये नौ व्रत किसके लिए चलाए जाते थे? क्या कह रहे हैं कि महात्मा के द्वारा, महात्मा के एतानी, नवेतानी नव और एतानी शब्द से मिलकर बना हुआ है। ये नौ व्रत महात्मा के द्वारा अंत्यजनों के समुद्धार के लिए और भारत के उत्कर्ष के लिए आश्रम के, महात्मा के आश्रम में, महात्मा के आश्रम के ये नौ व्रत अंत्यजनों के समुद्धार और भारत के उत्कर्ष की सिद्धि के लिए पालन किए जाते थे। ठीक है, तो अब यहाँ पर भारतोत्कर्ष, भारतोत्कर्ष जो लिखा है किस शब्द से मिलकर बना है? भारत, ऊ की मात्रा को ऊ से तोड़ेंगे तो यहाँ हमारा शब्द बन जाएगा भारत उत्कर्ष यानी उन्नति। उत्कर्ष का अर्थ क्या होता है? उन्नति। सिद्ध्यर्थम, सिद्ध्यर्थम, सिद्धि अर्थम से मिलकर बना हमारा सिद्ध्यर्थम, तो सिद्धि शब्द बन जाएगा, सिद्धि और अर्थम, यानी भारत की उन्नति की सिद्धि के लिए, सिद्धि के अर्थम यानी के लिए, तो कह रहे हैं भारत के उत्कर्ष की सिद्धि के लिए यानी उन्नति को प्राप्त करने के लिए और अंत्यजनों के उद्धार के लिए ही ये नौ व्रत आश्रम के महा, महात्मा के आश्रम के ये नौ व्रत पालन किए गए हैं, ठीक है, या ये बताए गए हैं। तो हम लिखेंगे भारत को, भारत उत्कर्ष सिद्ध्यर्थम महात्मनः आश्रमस्य एतानि नवव्रतानि ही अंत्यजनानां समुद्धारः। क्या भाव बनेगा? भारत की उन्नति के लिए महात्मा गांधी के आश्रम के ये नौ व्रत ही दीनहीनों के अथवा हरिजनों के उद्धार स्वरूप हैं, ठीक है। या फिर आप क्या लिख सकते हैं, भारत की उत्कर्ष की उन्नति की सिद्धि के लिए महात्मा के आश्रम के ये नौ व्रत और अंत्यजन के समुद्धार के लिए ये नौ व्रत बताए गए हैं, प्रस्तुत किए गए हैं, ठीक है। ये अर्थ हो, अर्थात इन नौ व्रतों के द्वारा ही भारत की उन्नति और दीन दीनों का उद्धार संभव है, ठीक है। चलिए अब इसके जुड़े हुए शब्दार्थ देख लेते हैं। अहिंसा यानी हिंसा ना करना, अस्तेयम यानी चोरी ना करना, अपरिग्रह का अर्थ होता है धन संचय करने का, जो संचय ना करने का जो स्वभाव होता है उसको अपरिग्रह कहते हैं। धन का संचय करना अपरिग्रह होता है। अपरिग्रह यानी धन के संचय करने के अंदर जब नहीं होती है, लोभ लालच की भावना नहीं होती है, तो व्यक्ति कैसा होता है, स्वार्थी नहीं होता है फिर वो, है ना, उसके अंदर परमार्थ की, दया की, हर तरह की भावना उत्पन्न होने लगती जब एक ही अपरिग्रह की भी भावना नहीं हो तो। स्वदेश, अपने देश के लिए वस्तुनिष्ठा, अपने देश के लिए भक्ति भाव, प्रेम भाव, इसको हम कहेंगे वस्तुनिष्ठा। निर्भीत यानी जिसमें भय ना हो, संयम इंद्रियों पर जिसका नियंत्रण हो, अंत्यजा, अंत्यज यानी दीनों का, और नाम नाम है तो षष्ठी का बहुवचन है तो काकी के कार तोरा है, यानी दीनहीनों का या हरिजनों का। दीनहीन व्यक्ति उस समय की बात कही जाए तो वर्गों के हिसाब से वर्ग, जबकि हमारे संस्कृत में चार वर्ग जो बनाए गए हैं, चार वर्ग, चतुर्वर्ग की रचना की गई है, यानी एक समाज को चार श्रेणियों में बांटा गया है, तो वो किसी भी धर्म के लिए या किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं बनाए गए थे। जो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये चार वर्ण जो बनाए गए थे, और उन चारों वर्णों को, उन चारों वर्णों को कर्म के हिसाब से बनाया गया था, ना कि किसी के उत्पन्न जन्म से नहीं होते थे, वो वर्ग थे, कर्म के हिसाब से थे। लेकिन धीरे धीरे बहुत ही कुरीति, मतलब सामाजिक समाज में क्या हो, इतनी रूढ़िबद्धता आ गई थी कि भाई ब्राह्मण सबसे श्रेष्ठ अपने आप को मानते थे, फिर क्षत्रिय कहते थे हम श्रेष्ठ, फिर वैश्य कहते थे तो हम उसके बाद हम श्रेष्ठ, और शूद्र श्रेणी के जो लोग थे, जबकि कर्म के हिसाब से सबका विभाजन किया गया था, लेकिन वो धर्म में जोड़ दिया गया, उसको जातिगत कर दिया गया। ये विकृतियां मनुष्य ने ही पैदा की। जो भाई हमारे वेद हैं, वेदों ने जो जिनका वर्णन किया उसमें सब समान थे, सभी के अपने अपने काम दिए गए थे, काम के विभाजन कर दिए गए थे कि जो शिक्षा दीक्षा करने वाला होगा उसको ब्राह्मण श्रेणी में रखा जाएगा, जो जो दूसरों की रक्षा करने में समर्थ होगा उसको क्षत्रिय श्रेणी में रखा जाएगा, जो व्यक्ति उदर पूर्ति के लिए व्यवसाय करने में निपुण होगा उसको किसमें वैश्य में रखा जाएगा, और जो सेवक की जिनके अंदर भावना होगी, सेवा की जिनके अंदर भावना होगी, उनको शूद्र श्रेणी में रखा जाएगा। लेकिन धीरे धीरे ये जो वर्ग है वो जातिगत बन गया, धर्म कर्म के हिसाब से नहीं रहा, जातिगत हो गया। और जातिगत होते होते फिर तो अभी आप समझ ही रहे होंगे कि क्या स्थिति हो चुकी है। तो बीच में तो बहुत ही दयनीय स्थिति हो गई थी, जो शूद्र कह दिया जाता था तो उनके लिए तो दुनिया के सारे नियम लगा दिए जाते थे कि उन्हें यहाँ से पानी नहीं भरना है, उनके यहाँ भोजन नहीं करना है, उनके को छूना नहीं है। बहुत ज़्यादा कुरीतियाँ कहेंगे जिनको, कुरीतियाँ कुरीतियाँ हमारे समाज में बढ़ती गई। ठीक है, तो यहाँ पे दीनहीन अंत्यजन कह दिया गया जिनको, हरिजन जिनको कह दिया गया, तो वो दीनहीन के कुछ जातिगत हो गए थे हरिजन का फिर जाति में, जबकि इनका अर्थ क्या था कि वो भले ही किसी भी जाति का हो, किसी धर्म का हो, लेकिन अगर उसकी स्थिति दयनीय है तो उसको हम हरिजन कहेंगे। हरिजन का मतलब ही अब तो परिवर्तित ही हो गया है, पता नहीं क्या मतलब। ये तो समझ होती है ना, जो समझ समझ से ही अच्छी चीज़ें भी निकलती हैं और समझ से ही बुरी चीज़ें निकलती हैं। तो यहाँ पे एक समझ से बुद्धिमान ऋषियों ने बहुत अच्छी समझ से वर्ग का निर्माण किया था कि इसके हिसाब से समाज चले तो बहुत अच्छा होगा, लेकिन उसको जातिगत करके समझ से ही उसको विकृत कर दिया गया है ना। आगे लिखा है भारत भारतोत्कर्ष सिद्ध्यर्थम, यानी भारत के उत्कर्ष के लिए या सिद्धि के लिए। अब चलते हैं हम संदर्भ देख लेते हैं, क्योंकि संदर्भ युक्त व्याख्या भी आ जाती है आपकी करने के लिए। संस्कृत में आ जाए तो संस्कृत में लिख लीजिएगा, हिंदी में आ जाए तो हिंदी में लिख दीजिएगा कि महात्मा गांधी द्वारा ये कहाँ से संदर्भ यानी कहाँ से लिया गया है, इसमें क्या बताया गया है। आप कहेंगे महात्मा गांधी द्वारा स्था आश्रम की जो स्थापना थी उसके उद्देश्य को स्पष्ट करते हुए यहाँ पे कहा गया है। भावार्थ हम संस्कृत में क्या लिखेंगे कि महात्मा गांधी ना, महात्मा गांधी के द्वारा भारत देश से उन्नत्यै यानी भारत देश की उन्नति के लिए और दीनोद्धरणाय च और दीनों के उद्धरण के लिए एतानि नवव्रतानि प्रदत्तानि, ये नौ व्रत दिए गए थे। जो कौन थे, कौन से थे?
अहिंसा स, अहिंसा सत्य अस्तेय, अहिंसा सत्यास्तेय, वही शब्द मिलाकर क्या किससे बना? अहिंसा सत्यम अस्तेय, ब्रह्मचर्य अपरिग्रह आदीनि एतानि व्रतानि। ये व्रत जो थे, इन ये जो नौ व्रत दिए गए थे, मानव कल्याण सह मानव कल्याण के साथ में संपूर्ण देश के कल्याणे समर्थानि सन्ति, मानव कल्याण के साथ में संपूर्ण देश के कल्याण में समर्थ हैं ये नौ व्रत। ठीक है, अब यहाँ के हम इसको अगर हिंदी में आ जाए तो क्या लिखेंगे? महात्मा गांधी के द्वारा भारत देश की उन्नति के लिए तथा दीनों के उद्धार के लिए नौ व्रत दिए गए। अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य आदि ये सभी व्रत मानव कल्याण करते हुए संपूर्ण देश का कल्याण करने में समर्थ है। ठीक है, संधि विच्छेद देख लेते हैं। सत्यम अस्तेयम, तो सत्य को माँ, सत्य के माँ को हल अलग कीजिए, हलंत कीजिए, तो अस्तेय शब्द हमारे सामने स्पष्ट हो जाएगा। ठीक है, तो दोनों ही हमारे शब्द सही निकलकर आपके सामने आ जाएंगे, दो पद मिल जाएंगे। अब यहाँ पे ब्रह्मचर्य, अब ये लिखा है, फिर से आ का यहाँ पे क्या कीजिए, विग्रह कीजिए, इसको विच्छेद कीजिए, तो ब्रह्मचर्य अलग हो जाएगा और अपरिग्रह अलग कर देंगे। दो आ के मिलने से यहाँ पे दीर्घ संधि का नियम लगा है। नवैतानी, नवैतानी तो वही की मात्रा किससे आती है? अ और ए के मेल से। तो फिर से यहाँ पर दीर्घ संधि, वृद्धि संधि का नियम लग रहा है। तो वही को मैं से ऐ अलग निकालिए, ऐ हमारा ए और अ और ए के मेल से बनता है, तो आ दे दिया इसको तो वाह हो गया पूरा, तो ये हो गया नव, और तानी को ए दे दिया तो ये हो गया एतानी, नव एतानी। ठीक है, अब यहाँ लिखा हुआ है भारत उत्कर्षम। ठीक है, भारत हमने अलग किया तो भारत अलग हो गया, तो उत्कर्ष यहाँ पे अलग हो गया, और उत्कर्ष सिद्धि, सिद्ध्यर्थ लिखा हुआ है ना यहाँ पे, या में फिर से आ गया, या पूरा हो, स्वरयुक्त हो और उसके पहले आधा व्यंजन हो, तो या में से सबसे पहले आ को, उसमें जो स्वर, जो भी स्वर हो, केवल आ नहीं कोई भी स्वर हो, उसको अलग निकाल के अलग कर दीजिए। तो यहाँ से अर्थमा श्रमस्य हमने अलग कर दिया। ठीक है, ये अलग कर दिया, या को ई में बदलिए तो पहले ये सिद्धि को छोटी की दे देते हैं तो सिद्धि सही बन गया, सही बन गया, नहीं होता तो बड़ी ई की मात्रा देते। तो भारत अलग हो गया, उत्कर्ष अलग हो गया, क्योंकि ओ की मात्रा किससे मिलती है, अ और उ से। तो हमने अ भारत को दिया तो भारत भी सही हो गया, उ उत्कर्ष को दे दिया तो ये उत्कर्ष सही हो गया, सिद्धि ई से सही हो रहा है और अ से अर्थम अलग हो गया, अर्थम को भी फिर से तोड़िए तो दो आ में बदलेगा तो ये आश्रम से अलग हो जाएगा, आश्रम सही नहीं हो रहा था लेकिन तुमने बड़ा दे के देख लिया तो अर्थम अलग हो गया, और हमारा अर्थम शब्द को मां हलंत से पहले हमने अलग कर दिया, इसमें दीर्घ संधि ना करके इसमें संयोग हुआ है, अर्थम को अलग किया, मां हलंत किया तो बड़ा आ निकला तो आश्रम से हमारा अलग बन गया।
ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं शब्द कौन कौन से आए हैं, कहाँ कहाँ से। तो आप देख लीजिए अस्तेयम, अस्तेय मूल शब्द है, प्रथमा विभक्ति एक वचन में अस्तेयम बन जाता है। ब्रह्मचर्य परिग्रह, तो ब्रह्मचर्य परिग्रह, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह मूल एक शब्द बन गया, दोनों को मिलाकर संधि शब्द बन गया। प्रथमा विभक्ति द्विवचन के रूप में ये बना हुआ है, क्योंकि प्रथमा विभक्ति ब्रह्मचर्य में भी थी, परि अपरिग्रह में भी थी, दोनों की एक एक वचन मिले तो द्विवचन हो गए प्रथमा विभक्ति एक वचन के। ठीक है, अंत्यजनान, अब लिखा है अंत्यजानाम, अंत्यजानाम जो लिखा है अंत्यज मूल शब्द है, नाम नाम कहाँ आता है, आनाम अणाम दिखे, समझ जाइए कि षष्ठी बहुवचन की बात हो रही है। एतानी एतत् शब्द के प्रथमा के बहुवचन से आया है, एतत् एते एतानी। व्रतानी, तो व्रत शब्द में भी आनी है तो प्रथमा के बहुवचन में। महात्मनः, महात्मन मूल शब्द वो षष्ठी के यहाँ पे प्रथमा की जगह आप कर लीजिए, क्योंकि महात्मनः शब्द षष्ठी के एक वचन का रूप होता है। अच्छा, प्रथमा विभक्ति में अगर होता तो यहाँ पे होता महात्मानः, महात्मानः शब्द अगर होता तो प्रथमा का बहुवचन होता, लेकिन महात्मनः है तो वो हमारे षष्ठी के एक वचन का रूप बन जाएगा। तो आप लिख लेंगे षष्ठी का एक वचन। ठीक है, इसमें कई बार बच्चे गड़बड़ कर देते हैं, उन्हें लगता है कि जैसे महात, अगर महात्मानः लिखा हुआ होता तो प्रथमा का बहुवचन होता, लेकिन महात्मनः है तो हमारे षष्ठी के एक वचन का रूप बनेगा। और इसी के साथ में लिखा है आश्रम से, तो आश्रम में से लगा है षष्ठी के एक वचन का रूप। ठीक है, अब आगे समास देख लेते हैं। भाई समास कहाँ से, किन किन शब्दों में क्या क्या समास हुआ है। तो सबसे पहले तो जो हमने आपको पहले भी बताया कि द्वंद्व समास से दो शब्द जुड़े हैं, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह, इनको अलग कर दीजिए, दोनों में प्रथमा विभक्ति दे दीजिए, तो ये हो जाएगा ब्रह्मचर्यम च अप अपरिग्रह च। यहाँ पे अ का मेल हम जरूर कर लेंगे क्योंकि यहाँ पे अपरिग्रह मिला हुआ है, ठीक है ना, ब्रह्मचर्या परिग्रह, तो हम लिखेंगे ब्रह्मचर्यम च अपरिग्रह च। ठीक है, आगे देखेंगे अहिंसा। अहिंसा क्या कौन सी होगी, नए तत्पुरुष, यानी न हिंसा न सत्य असत्य, न हिंसा अहिंसा, आ को ना में बदल दीजिए, दूसरे पद को अलग कर दीजिए, नए तत्पुरुष समास बन जाएगा। अस्तेयम यानी न, देखिए फिर से स्तेयम शब्द से आप दूर निकाल दीजिए, आ को ना में बदल दीजिए तो ना अस्तेयम हमारा कौन सा हो जाएगा, ये नए तत्पुरुष समास का। अपरिग्रह, फिर से आ को अलग कर दीजिए, न परिग्रह अपरिग्रह कहलाता है। स्वदेश वस्तु निष्ठा, स्वदेश के लिए क्या अपने देश के प्रति जो निष्ठा होती है उसको हम स्वदेश वस्तु निष्ठा कहेंगे। तो हम कहेंगे स्वदेशस्य यानी स्वदेश की जो वस्तु निष्ठा, ठीक है, वस्तु स्वदेश वस्तु, देखिए स्वदेश की वस्तु, स्वदेश से वस्तु तेषु निष्ठा, स्वदेश की वस्तु यानी स्वदेश में जो भी है उस पर हमारी निष्ठा हो, उसको स्वदेश निष्ठा कहेंगे। ठीक है, अब आगे लिखा हुआ है, ठीक है, इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं हम। देखिए स्वदेश से वस्तु स्वदेश वस्तु कहलाती है, तेषु निष्ठा, उस पर जो निष्ठा होती है उसको स्वदेश निष्ठा कहते हैं, स्वदेश वस्तु निष्ठा कहते हैं। भारतोत भारतोत्कर्ष सिद्ध्यर्थम, तो कहेंगे भारत के, भारत की उत्कर्ष, भारत के उत्कर्ष की, तो भारत के उत्कर्ष से मिलकर तो हमारा क्या बना, भारतस्य उत्कर्ष। पहले देखिए जो संधि शब्द हैं उनको भी अलग कर लीजिए। भारतस्य उत्कर्ष, भारत के उत्कर्ष को क्या कहेंगे, भारतस्य उत्कर्ष। तस्य सिद्ध्यर्थम, उसकी सिद्ध्यर्थी को, उसकी सिद्धि के अर्थ को भारतोत्कर्ष सिद्ध्यर्थम कहेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से ये हमारा बन जाएगा। भाई स्वदेश वस्तु जो बना हुआ है किससे मिलकर बना है, स्वदेशस्य वस्तु से। स्वदेश की वस्तु पे तेषु निष्ठा, उस पर जो निष्ठा हो उसको हम स्वदेश निष्ठा कहेंगे। ऐसे ही भारत के उत्कर्ष में तस्य सिद्ध्यर्थम, उसकी सिद्ध्यर्थ सिद्धि के अर्थ को हम भारत भारतोत्कर्ष सिद्ध्यर्थम कहेंगे। ठीक है, अब चलते हैं हम अगला श्लोक पढ़ेंगे। लिखा है निर्ममो नित्य सत्व स्थितो, लिखा हुआ है निर्ममो नित्य सत्वस्थो मिताशी सुस्मितानन, लिखा है सुस्मितानन। अब कहते हैं सु सुस्मितानन यानी जिसका आनन, सु यानी अच्छे, स्मित, स्मित कि, किसको कहेंगे हम, प्रसन्नता को। स्मित का अर्थ क्या होता है, प्रसन्नता। तो कहेंगे निर्मम नित्य सत्व स्थित, जिसके अंदर नित्य सत्य की सत्व भाव यानी सत्व यानी अच्छे आचरण जिसके अंदर हमेशा स्थित रहते हैं, मिताशी कम भोजन करने वाले। लिखा है सुकलत्र सुकलत्र शिशु प्रेमी पिता मेवाश्रम वासीनाम, आश्रम वासीनाम, पिता एव आश्रम वासीनाम। अब पिता की भांति आश्रम वासियों की। अब देखें यहाँ पे अर्थ हमारा क्या निकलेगा, निर्मम यानी अहंकार से रहित। निर्ममः का अर्थ क्या होगा, ममः, ये जिसके अंदर मेरा मेरा की भावना जहां जिसके अंदर आ जाती है वो अहंकारी हो जाता है। तो कहें निर्ममः, जिसके अंदर अहंकार ना हो। नित्य हमेशा कैसा हो, सत्वस्थ हो, जिसके अंदर सत्व का भाव रहे, स्थापित रहे हमेशा, जिसके अंदर अच्छे आचरण हमेशा विद्यमान रहे। मिताशी कम आहार करने वाले, ये नहीं कि हम बड़े महंत बन गए अब लाओ रबड़ी आओ दो, अब भी आने दो आने दो, खूब भरपूर खा खा के ये हो गए, नहीं। मिताशी मित अशन यानी मित मात्रा में, कम मात्रा में भोजन ग्रहण करने वाले को मिताशी कहते हैं। लिखा है सु यानी अच्छे स्मित आनन है, अच्छे प्रसन्न मुख वाले, सु यानी अच्छे, स्मित यानी प्रसन्नता जिसके, आनन यानी मुख पर हो, जिसके मुख पर प्रसन्नता का भाव रहे। लिखा है सुकलत्रः, सुकलत्र यानी जो सु यानी अच्छी कलत्र, अच्छी पत्नी वाले, है ना, जिनकी पत्नी भी भाई आज्ञाकारी, शिशु प्रेमी, शिशुओं पर प्रेम करने वाले। लिखा है पिते, पितेव, पितेवाश्रमवासिनाम, तो पितेव को पहले पित को अलग करके एव कर दें, पिता अलग करके, पिते तो अलग कुछ होगा नहीं भाई, एक ही मात्रा है, ये जो एक ही मात्रा ते में लगी है, अ और ई के मेल से बनती है, ठीक है। तो ई हम भले आ भी हो सकता है और बड़ी भी हो सकती है, ये तो भाई आपको पता है, हम कई बार बता चुके हैं। तो हमने ये जो ता को अलग किया था, ता आधा रह गया था, ए को तोड़ा था, तो इसको छोटा आ दिया तो पित बना, तो कुछ सही नहीं हुआ, बड़े आ की मात्रा दी तो पिता बन गया, ठीक है। अब ए की मात्रा ई में ही टूट रही है, आ और ई के मेल से, तो पहले हम वा जो है ना, इसको वा में पहले हम छोटी देखेंगे तो इव हमारा सही बन गया, तो क्या हो गया, पितेवाश्रम का अर्थ हुआ पिता इव। अब फिर से इव को तोड़िए, वा में जो बड़ी आ की मात्रा है फिर से तोड़ी तो आश्रम अलग हो जाएगा, वासी नाम अलग आ जाएगा, यानी पिता इव आश्रम वासी नाम, यानी पिता की भांति आश्रम वासियों का का भरण पोषण करने वाले, पालन पोषण करने वाले। अब किन की विशेषताएं आ रही हैं, ये महात्मा गांधी की विशेषताएं आ रही हैं। कह रहे हैं निर्मम अहंकार से रत रहित थे, हमेशा सत्व गुणों से युक्त थे, जिनके अंदर सत्व यानी सत्व का भाव किसका होता है, जो ये नौव्रत बताए हैं, जो जिसके अंदर ये नौव्रत पालन करने की क्षमता है वो सत्व गुणों वाला है, ठीक है। मिताशी भाई दूसरों पे दया करने वाले, प्रेम करने वाले, सत्य का भाव रखने वाले, चोरी नहीं कर रहे कुछ, मतलब ये जो नौव्रत जो बताए गए हैं बड़े बहुत बड़े सिद्धांत हैं, इनका जो पालन करेगा वो सत्व गुणों वाला ही रहेगा। हमेशा सत्व के गुणों से युक्त होने वाले, कम आहार खाने वाले, सुस्मित आनन यानी जिसका आनन मुख कैसा रहे, हमेशा प्रसन्न रहे, सु यानी अच्छी कलत्र, अच्छी पत्नी वाले, शिशु प्रेमी, शिशु पर प्रेम करने वाले, और पिता एवं आश्रमवासी नाम, और पिता की भांति आश्रमवासियों का पालन पोषण करने वाले, इस प्रकार के महात्मा गांधी थे। आगे हम और दूसरे श्लोक में भी आगे पढ़ेंगे। तो ये ही हमारा क्या बन जाएगा भाई, अन्वय बनेगा, निर्ममः नित्य सत्वस्थः मिताशी सुस्मितानन सुकलत्र शिशु प्रेमी आश्रमवासी नाम पिता एवं। अहंकार से, अहंकार जिसके अंदर भाव से रहित, सदा सत्व गुणों से युक्त, कम खाने वाले, प्रसन्न मुख वाले, अच्छी पत्नी वाले, बच्चों से प्रेम करने वाले, जो महात्मा गांधी आश्रमवासियों के साथ पिता की तरह थे। था की जगह हम थे कर देंगे क्योंकि भाई हमारे लिए सम्मानीय है वो, ठीक है ना। लिया है, लिखा हुआ है, ध्यायन क्लेशान स्वबंधूनाम तद्धितैक पारायणः विराजते मुनिर्बुद्धो बोधि द्रुम तले यथा।
जैसे कि, यथा यानी जैसे कि, तो अब जिसका उदाहरण दिया जा रहा है हम उसको पहले बता के फिर उनका उदाहरण लिख देंगे। यथा जैसे मुनि ही बुद्ध, दोनों ये रा को पहले विसर्ग में बदल दीजिए तो मुनि ही हो जाएगा, ओ की मात्रा को विसर्ग में बदल दीजिए तो बुद्ध हो जाएगा। जैसे मुनि मुनि जो बुद्ध थे, मुनि ही बुद्ध बोधि द्रुम तले, बोधि वृक्ष के नीचे जैसे विराजते शोभायमान होते थे। जैसे मुनि जो बुद्ध, संत महात्मा जो हमारे बुद्ध महात्मा हुए, महात्मा बुद्ध हुए, मुनि बुद्ध हुए, उनकी भांति उनसे उनकी क्या की गई है, तुलना करके कहा गया है कि जैसे मुनि बुद्ध बोधि द्रुम तले, बोधि के वृक्ष के नीचे विराजते विराजित होते थे। किस लिए होते थे? कहते थे स्वबंधु नाम, अपने बंधुओं के तद्धितैक परायण, तद्य तत् हित परायण, उनके हित के लिए ही एक परायण, उनके हित में लगे हुए। किनके हित की बात करें है? स्वबंधु नाम, अपने बंधुओं के, उनके हितों के लिए, उनके हितों में लगे हुए, निरंतर लगे हुए, क्लेशान ध्यायन, ध्यान करते हुए। अब कह रहे हैं जैसे कि बोधि वृक्ष के नीचे मुनि बुद्ध कैसे विराजते शोभायमान होते थे, वैसे ही महात्मा गांधी स्वबंधु नाम, अपने बंधुओं के, उनके जो बंधु थे, अब बंधु क्या ये नहीं कि उनके भाई बहन थे, आश्रम में रहने वाले व्यक्तियों की बात भी हो रही है और दूसरे व्यक्तियों की बात हो रही है। वो कहते थे हमारे भाई भारत देश में रहने वाले सभी उनके बंधु हैं। तो कहते थे, लिखा हुआ है और यहाँ पर भाई वर्णित कह रहे हैं कि अपने बंधुओं के तत् हितैक हित एक पारायण, अलग कर देंगे इसको तो बना बन जाएगा तद तद्धितैक परायण जो लिखा हुआ है, तत् हितैक एक परायण लिखा से मिलकर बना है, यानी उनके हित में लगे हुए अपने बंधुओं के क्लेशान क्लेशों को का ध्यान करते हुए और दूसरों के हित में लगे हुए। दूसरों की बात किनकी हो रही है? दीन जनों की हो रही है, हरिजनों की हो रही है, अन्य जनों की हो रही है। तो कह रहे हैं हमेशा उनके तत् यानी उनके हित में लगे हुए, हित में लगे हुए अपने बंधुओं के क्लेश यानी उनके जो दुख थे, कोई भी परेशानी थी, उनका ध्यान करते हुए जैसे मुनि बुद्ध बोधि वृक्ष के नीचे शोभायमान होते थे, वैसे ही महात्मा गांधी भी उस आश्रम में सुशोभित होते थे।
ठीक है, समझ गए। ये इसका अर्थ निकल रहा है कि दूसरों के हित में, किसने? अपने बंधुओं के, ठीक है, हमेशा हित में लगे हुए, उनके क्लेश यानी उनके दुखों को ध्यान करते हुए वे महात्मा गांधी मुनि बुद्ध की भांति, जैसे कि बोधिद्रुम तले जैसे मुनि बुद्ध शोभायमान होते थे, वैसे ही महात्मा गांधी भी शोभायमान होते थे। ठीक है, तो ये हमारा इसका अर्थ निकल आएगा। तद्धितैक पारायण मुनि स्वबंधूनाम क्लेशान ध्यायन विराजते यथा बोधिद्रुम तले बुद्ध विराजते। तद्धितैक यानी सदा उनके, किन की बात हो रही है, किन के हित की बात हो रही है, यहाँ पर देखिए इसको अलग कर दें तो हमारा बन जाएगा तत् हित अलग हो जाएगा, एक परायण अलग हो जाएगा, यानी हमेशा उनके हित में ही हमेशा निरंतर लगे रहने वाले और अपने बंधुओं के क्लेशाध्यायन और अपने बंधुओं के क्लेश यानी दुख जो उनके होते थे, जो उनके अंदर परेशानियां होती थी, उनको का ध्यान करते हुए ऐसे शोभायमान होते थे जैसे कि बोधिद्रुम तले बुद्ध मुनि, मुनि बुद्ध जैसे बोधिद्रुम तले के नीचे महात्मा बुद्ध विराजमान होते थे, वैसे ही महात्मा गांधी भी अपने आश्रम में शोभायमान होते थे। ठीक है, तो हम कहेंगे सदा उनके हित में लगे रहने वाले, अपने बंधुओं की समस्याओं के विषय में ध्यान करते हुए वह मुनि सुशोभित थे। अब यहाँ पे मुनि दोनों के लिए भी कर दिया गया है, किनके, महात्मा बुद्ध के लिए भी आ गया है क्योंकि वो भी मुनि थे, और यहाँ पर किनके, महात्मा गांधी के लिए भी मुनि शब्द का प्रयोग हुआ। ठीक है, वह मुनि सुशोभित थे जैसे कि बोधि वृक्ष के नीचे महात्मा बुद्ध सुशोभित होते थे। ठीक है, अब इस प्रकार से यहाँ पर देखिए विशेषताएं आती चली आ रही हैं कि किस प्रकार की उनकी विशेषताएं, जैसे निर्मम लिखा हुआ था तो अर्थ क्या निकल निकल रहा है कि अहं, अहम भाव से, अहम का मम का अर्थ क्या होता है, यहाँ पे देखिए निर अलग हो जाए और मम यानी मेरा, तो मेरे मेरे की जिसके अंदर भावना है वो अहंकार, ये मैंने किया, ये मैंने किया, ये मेरा है, वो मेरा है, तो ये अहंकार। अहम जब भाव से रहित हो जाता है तो उसको निर कह दिया, निर यानी रहित की भावना, निर्मम यानी जिसमें अहंकार की भावना ना हो। नित्य सत्वस्थ, नित्य यानी हमेशा जिसमें सत्वगुण से युक्त हो, मिताशी कम खाने वाला। सुकलत्र का अर्थ हुआ अच्छी पत्नी वाले। शिशु प्रेमी यानी बच्चों से प्रेम करने वाले। ध्यायन यानी ध्यान करते हुए, ध्यान करते हुए ऐसे सुशोभित होते थे जैसे कि महात्मा बुद्ध बोधि वृक्ष के नीचे सुशोभित होते हैं। तद्धैक परायण, उनके हित में सदा लगे रहने वाले, विराजते यानी सुशोभित होते हैं, बोधि द्रुम तले यानी बोधि वृक्ष के नीचे। अब हम इसमें अब आपको भावार्थ समझा देते हैं, सबके दोनों के मिले हुए भावार्थ हैं, दोनों पांचवा और छठवां श्लोक एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, इसीलिए भावार्थ हम साथ में बताते जा रहे हैं। प्रस्तुत श्लोक में कवित्री महात्मा के स्वभाव और आचरण के बारे में बताती हुई कहती हैं कि प्रस्तुत श्लोके महात्मनः शुद्ध आचरणस्य सौम्य स्वभावश्च वर्णनं कृतम्। इन श्लोकों में, दोनों श्लोकों में महात्मा गांधी के, महात्मा के शुद्ध आचरण और सौम्य भाव का वर्णन किया गया है। गांधी सदैव पर चिंतने लग्न, गांधी जी हमेशा दूसरों के चिंतन में लग्न रहते थे। सर्व प्रेमी आश्रमवासिनाम कृते तो पिता एव आसीत, और आश्रमवासियों के लिए तो पिता की भांति थे। पिता एव सह तेषां हित चिंतनम करोति, पिता की भांति वे हमेशा हित का चिंतन करते थे। महात्मनः शुद्ध स्वभावात, महात्मा शुद्ध स्वभाव वाले ही तस्य समानता महात्मा बुद्धेन सहकृता, अपने स्वभाव से ही उनमें तस्य उनकी समानता महात्मा बुद्ध से की गई है। उनके किसके शुद्ध स्वभाव के कारण ही क्या किया गया है, तस्य समानता, उनकी समानता जो है महात्मा बुद्धेन कृता सहकृता, महात्मा बुद्ध के साथ की गई है। क्योंकि उनका स्वभाव जिस प्रकार का था दूसरों को प्रेम करने वाला, इसलिए उनकी जो तुलना है वो महात्मा बुद्ध से की गई है। आगे लिखा है यहाँ पे संधि विच्छेद कर लेते हैं। ये ओ की मात्रा है नित्य सत्वस्थो मिताशी, ओ की मात्रा देखिए यहाँ पे तीसरा चौथा पांचवा अक्षर देखे तो पांचवा अक्षर माँ है कि नहीं है, पा वर्ग का, पा और फा को छोड़ दो तो बा भा मा पांचवा अक्षर है, इसीलिए ओ की मात्रा दिख रही है तो समझ जाइए विसर्ग में उसको परिवर्तित करना है। हमने जैसे पिते वाश्रम वासिना हमने पहले ही तोड़ के बताया कि पिता और इव शब्द से मिलकर बना है। इव में भी जो बड़े आ की मात्रा है वो आ से अलग करके हम आश्रम वासी नाम अलग कर देंगे। अब लिखा है तद्धितैक पारायणम, तत् हित एक पारायण शब्द से मिलकर बना हुआ है। मुनिर्बुद्धो, फिर से देख लीजिए, मुनि ही शब्द र को विसर्ग में रत्व संधि के हिसाब से परिवर्तित किया और बुद्धो ओ की मात्रा को भी विसर्ग से हमने बदल दिया, क्योंकि आगे आने वाला शब्द निश्चित ही कैसा होगा हमारा उत्व या रत्व संधि के हिसाब से बनता है, इसीलिए विसर्ग का परिवर्तन हो जाता है। सा में भी बदलता है, रा में भी बदलता है, ऊ की मात्रा में भी बदलता है। पद परिचय देख लेते हैं। निर्मम शब्द, निर्ममः कहाँ से आया? निर्मम मूल शब्द से, प्रथमा के एक वचन में निर्ममः बन गया, अकारांत शब्द बन रहा। मिताशी, तो मिताशिन मूल शब्द मिताशिन है, प्रथमा के एक वचन में मिताशी बन गया। शिशु प्रेमी, शिशु प्रेमिन शब्द से मिलकर बना प्रथमा विभक्ति एक वचन में। आश्रम वासी नाम, तो नाम नाम कहाँ आता है? षष्ठी के बहुवचन में। आश्रम वासी वासिन मूल शब्द क्या हुआ? आश्रम वासिन, उसके प्रथमा के बहुवचन में, यहाँ प्रथमा का बहुवचन नहीं हुआ, यहाँ पे हम षष्ठी का बहुवचन कह देंगे। ठीक है, आश्रम वासी नाम, नाम और नाम जो होते हैं वो भाई हमारे कहाँ षष्ठी के बहुवचन में। क्लेशान, क्लेश शब्द में आन कहाँ आता है? द्वितीया के बहुवचन में। स्वबंधु नाम, स्वबंधु मूल शब्द हुआ, नाम षष्ठी के बहुवचन में। बोधिद्रुम तले, तो बोधिद्रुम तल मूल शब्द हुआ, सप्तमी के वचन में बोधिद्रुम तले, तल मूल शब्द में विभक्ति लगी ना, तो तल को पहचान लीजिए, अकारांत शब्द बनना है, एक ही मात्रा लगी है सप्तमी के एक वचन में। आगे पद परिचय में धातु देख लेते हैं। विराजते वी उपसर्ग पूर्वक राज धातु में जब लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का आत्मनेपद की धातु बन रही है, इसलिए ते एते अंते दिख रहा है, तो लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। अब समास देख लेते हैं। निर्मम क्या कहेंगे? निर्गत मम भाव यस्मात् सह, निर्गत हो जाए मम का भाव जिसमें, उसको निर्मम कहेंगे। निर्गत जिसके अंदर ना हो, कैसा? मम भाव, मम के भाव, मेरे के भावना की जिसके अंदर नहीं होती है, यस्य सह निर्ममः। नित्य सत्वस्थ, नित्यम सत्वे तिष्ठति यह स, नित्य ही जिसमें सत्व रहे उसको हम नित्य सत्वस्थ कहते हैं। मिताशी, मितम अश्नाति यह स, मितम यानी मित सीमित, कम कम मात्रा में अश्नाति भोजन जो करे उसको मिताशी कहते हैं। ठीक है, आगे लिखा है, अब किसी बच्चे का नाम मिताशी मत रख दीजिएगा, क्योंकि जिसका का अर्थ हो जाता है कम भोजन करने वाला, और फिर बाद में कहेंगे ये कम भोजन क्यों करता है, क्योंकि मिताशी नाम रख दिया उसका। कृश रख देते हैं, कृश का मतलब क्या होता है? दुबला पतला। अब कहेंगे कि ये बच्चा कृश है, हमने नाम तो बड़ा अच्छा रखा कृश, लेकिन ये तो बड़ा सूखा साखा सा है। क्यों? क्योंकि नाम का प्रभाव भी पड़ता है। मिताशी रख दिया नाम लड़की का, मिताशी है, लेकिन ये नहीं पता कि मिताशी क्या हो रहा है, कम खाना खाने वाले, कम भोजन करने वाले। आगे लिखा है सुस्मितानन, तो शोभनम स्मितम सुस्मितम, शोभना शोभा, सुका अर्थ हुआ शोभन, अच्छी दिखने वाली, स्मित को शोभनम स्मितम को कहते हैं हम सुस्मितम। और सुस्मितम आननम यस्य सह, मूल तो इसका ये बन रहा है, इसका अर्थ बता दिया कि सुस्मित कैसे बना है, शोभनम स्मितम, जिसकी प्रसन्नता, जिसका प्रसन्नता कैसी हो, सुंदर हो, शोभायमान हो, जिसका मुख कैसा हो, सुंदर, प्रसन्नता के मुख वाला हो, तो उसको शोभनम स्मित को कहेंगे हम सुस्मितम। और इसका हमारा विग्रह बनेगा सुस्मितम आननम यस्य सह, जिसका सुस्मित आनन हो उसको सुस्मित आनन कहेंगे। आगे लिखा है शुकलत्र, यानी शोभनम कलत्रम यस्य सह, जिसकी पत्नी शोभायमान वाली हो, शोभा देने वाली हो, सुंदर हो और अच्छी हो, सुंदर हो चाहे नहीं हो, बात मानने वाली हो। अब आगे लिखा है तद्दैक पारायण, तो यहाँ लिखेंगे हम तेषाम हितम, यानी उनके हित को तद्धितम कहा जाता है। और तद्धितम एव एकम पारायणम, तद्धितम यानी उन्हीं का हित ही एक पारायण हो, यानी एक नियम हो।
दूसरों का हित ही उनका एक ही नियम हो, बाकी वो दूसरा कोई पारायण ही ना हो, दूसरा उनका कोई कर्तव्य ही नहीं हो, तो तद्दिदम एक, तद्दिदम एव, दूसरों का हित ही, उनका हित ही, किनका, जिन बंधुजनों की बात हो रही थी, तो कह रहे हैं तेषाम हितम, उन्हीं का हित ही एकम पारायणम यस्य सह, एक पारायण हो उसको तद्दितम एक ही पारायण कहते हैं, तदितैक पारायण शब्द कहते हैं। बोधिद्रुम तले, बोधिद्रुम के तल में, तो बोधिद्रुम में षष्ठी लगा देंगे, हो जाएगा बोधिद्रुमस्य और तले बन जाएगा। चलिए प्रत्यय देख लेते हैं। बुद्ध हमारा किससे बना हुआ है? बुद्ध। बुद्ध शब्द में जब एक तो प्रत्यय लग जाता है प्रथमा विभक्ति एक वचन में बुद्ध शब्द बन जाता है, और भाई क्या हो जाता है, वही ये जो ता है, ता का क्या बन जाता है, ध में परिवर्तित हो जाता है, और इसके बाद में प्रथमा विभक्ति एक वचन में बुद्ध शब्द हमारे सामने बनता है। ध्यायन, ध्येय मूल शब्द है, क्षत्रिय प्रत्यय लग जाता है तो ध्यायन, अन दिख रहा है तो उनसे क्षत्रिय प्रत्यय से लग जाता है, और फिर उसमें प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप बनता है, तब ध्यायन हो जाता है। वैसे तो देखिए क्षत्रिय प्रत्यय का तो अतिशेष रह जाता है, लेकिन अन में परिवर्तन जब वो पुल्लिंग जब उसके रूप बनाए जाते हैं तो बनता है। ठीक है, चलिए इस प्रकार से ये हो जाता है हमारा वीडियो पूरा। इसमें हमने आपको शुरुआत के जो 20 हैं वैसे इसके श्लोक, लेकिन 6-6 करके हम इस प्रकार से समझा देंगे और इस तरह से आपका पूरा एक पाठ पूरा पूरा हो जाएगा। एक साथ में बहुत बड़ा बनाने से ज़्यादा अच्छा है कि अगर टुकड़ों में बनाएं तो हमें 6 तो अच्छे से समझ में आ जाए, फिर बाकी के 6 कर लें, फिर बाकी के 6 कर लेंगे। इस तरह से ये हमारा वीडियो हो जाता है पूरा। और इसी तरह से आपको सारे वीडियोज़ हमारी वेबसाइट पर भी आसानी से मिल जाएंगे। गूगल टैब पे जाना है, लिखना है magnet brains dot com, enter करेंगे, वेबसाइट का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको सारी चीज़ें लिस्ट में लिखी हुई हैं, जो पढ़ना है सो उसको करिए क्लिक। आपने class 11th पे गए, इंग्लिश मीडियम वाली class 11th में गए तो 11th class के देखिए सारे सब्जेक्ट आ गए, जिस जो सब्जेक्ट पढ़ना है सारी चीज़ें हैं यहाँ पे और आपको बहुत अच्छे से दिख जाती हैं। अब संस्कृत में गए तो संस्कृत की यहाँ पर जो आपकी भास्वती के पाठ की जितने भी वीडियोज़ हैं सब यहाँ आपको, आपको दिख जाएंगे। हर एक पाठ में कितने वीडियो हैं, कितने लेक्चर हैं, कितने अभ्यास हैं, कितने अनुवाद हैं, सब सा-, सारी चीज़ें आपको स्पष्ट हो जाएंगी। क्योंकि यूट्यूब में लाइब्रेरी में खोजने से अच्छा है कि ना मिले तो इससे अच्छा है कि वेबसाइट का यूज़ करो, तो सारी चीज़ें अपने को अच्छे प्रकार से सिस्टमेटिक रूप से मिल जाएंगी आपको। ठीक है ना। तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, हम अपने अनुवाद के अगले भाग को पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।